तो दोस्तों, Vaishnavi organic dairy farm में आपका स्वागत है। आज हम एक बार फिर अपडेट लाए हैं और Vaishnavi organic dairy farm पे क्या-क्या इम्प्रूवमेंट या काम को हमने आगे बढ़ाया है, कैसे इसको स्टेबल करने का प्रयास किया है। काफ़ी दोस्त हैं जो पूछ रहे थे कि सर फार्म का क्या आगे हुआ है, फार्म कैसा है, कितना आगे इम्प्रूवमेंट हुआ है, बना है नहीं बना है। तो आज हम आपका डाउट क्लियर करने वाले हैं। और आप Vaishnavi organic dairy farm को देख सकते हैं फ्रंट से। एक बार कैमरा घुमाओ और इधर से लेके इधर, और अब हम फार्म के अंदर चलेंगे मेरे भाई। तो आप आइए, देखिए अब हम फार्म को खोल लेते हैं। अभी हम इसका जो है फार्म पूरी तरह से बना नहीं है, लेकिन फिर भी काम को काफ़ी आगे हमने ले गए हैं। और अब फार्म के अंदर आप हैं, आपको इम्प्रूवमेंट कुछ दिख रहा होगा और दिख जाएगा धीरे धीरे, हम आपको बताएंगे। वो देखिए, हमने एक साइड से फार्म का 40 फीट लंबा प्रोजेक्ट को कंप्लीट करवाया और इसका जो नीचे जो है गायों के लिए अब जो है आरामदायक नाद का नाद बनाया नाद बनाया है। साथ में आप देख सकते हैं फैल जगह है, गाय आराम से इसमें स्टेबल कर रही है। एक साइड कच्चा है और एक साइड पक्का है। तो आगे बढ़िए और अब हम आपको दिखाने वाले हैं, ये देखिए, ये हमारी दूसरी गाय जो आई है पटना से, यहाँ अरवल से, ये पंद्रह लीटर दूध देती है और एचएफ है, क्रॉस ब्रीड में है। और जो पटना वाली गाय है वो वो भी अभी पाँच छः लीटर देती है दूध। तो आप वो समझ रहे हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब आपको हम फार्म का अपडेट देने दे रहे थे। तो देखिए ऊपर साइड में देखिए हमने ये लगवाया है, करकट का इस्तेमाल किया है। आप फार्म के अंदर आइए, ये देखिए नीचे हमने ढलैया किया है, सोलिंग गायों को, जिससे कि गाय आराम से यहाँ पे पानी पुनी अंदर ना आए और पक्का रहेगा तो ज़्यादा गाय को दिक्कत नहीं होगी, गंदगी ज़्यादा नहीं फैलेगा और परेशानियाँ नहीं आएगा। तो ये फार्म का अपडेट है। आप देखिए इस तरफ भी गेट लग गया और बैक साइड में भी गेट लग गया। पूरे खिड़की में भी आपको जो है वो एंगल लोहे का लगेगा और वो भी पूरा स्टेबल हो जाएगा। तो आगे बढ़िए। तो ये बछिया है, ये देखिए ये बछिया है पटना वाली जो आ, बहुत साल पहले, साल भर पहले आपको दिखाए थे, बहुत छोटा था वीडियो में, वो इतना बड़ा हो गया है और काफ़ी खूबसूरत दिख रही है। ये हमने नाद बनाया है, खुरली, ये खुरली आप दिखाइए, ये खुरली नाद, एक में पानी और एक में खाना, एक में खाना और एक में पानी है। पानी ऑटोमेटिक सिस्टम से भरा जाता है और आप देख सकते हैं, देख लीजिए। और <clears throat> आगे अपडेट इस तरफ देखिए, जो गाय का जो लेंथ है, इसका जो ये लंबाई है, ये करीब करीब हमने रखा है दस से बारह फीट। बारह फीट हमने लंबाई काफ़ी चौड़ा रखा है कि गाय को फैल रहेगा, दिक्कत नहीं आएगा। और <clears throat> ये देख सकते हैं, ये काफ़ी जो है एक साइड से हमने फार्म का अपडेट क्लियर किया है। इसमें देखिए, इधर आइए, ये देखिए, इसमें पानी भरा जाता है, ये पाइप के द्वारा पानी आ जाता है इसमें, और पानी भर जाएगा, एक में खाना खा लेगी, फिर एक में गाय खाना खाएगी, एक में पानी पिएगा। मतलब वन बाई वन सिस्टम हमने बनाया है। और जो है अब हम आगे आपको अपडेट देते रहेंगे। और फार्म को बेटा चौ तरफ एक बार ऐसे घुमा दो, तो ये फार्म है, नया अपडेट आपको दे रहे हैं कि क्या स्थिति में Vaishnavi organic dairy farm है, जो नेचुरल चीज़ों के। आप इधर आगे आना, तो ये था। और ये प्यारी सी बछिया थी जो बहुत छोटा था पहले, अब ये बड़ा हो गया है। ये बहुत प्यार भी करता है इंसानों से, आप देख सकते हैं, सभी से प्यार करता है। देखिए इसके साथ बैठिए ना, देखिए कैसे प्यार करेगा। हाँ तो प्यार करेगा ये, बहुत प्यारी है।
इसका गला में नीचे कलर से।
ये देखिए,
पापा ये देखो इसके गले के नीचे कलर से।
हम्म, ये देखिए कितना अच्छा है, कितना स्वीट गाय है ये। हम्म, छोड़ दो, ये देखो कितना प्यार से प्यार करता है। बहुत अच्छी बच्चिया है और हम लोग को सबसे पसंदीदा था, अभी बड़ा हो गया है, ठीक है, और बहुत प्यारा भी है, है ना। और अभी हम जो है ये था Vaishnavi organic dairy farm. आप आइए, ये देख सकते हैं इधर तक काम कंप्लीट हुआ है। और इसी कड़ी में अभी हम आपको ऑटोमेटिक वाटर सिस्टम से पानी भर के दिखाएंगे कि कैसे पानी को भरा जाता है। एक तरफ गायों के तरफ देख लीजिए, इधर कच्चा है, एक तरफ कच्चे पे बांधते हैं और एक तरफ पक्का है, तो दोनों का इस्तेमाल करते हैं। और आप देख चुके होंगे फार्म को, फार्म अपडेट। तो ये था फार्म। तो अभी हम इसमें जो है ऑटोमेटिक वाटर सिस्टम भर करके बताएंगे। धन्यवाद दोस्तों। अब हम आपको पानी के बारे में अपडेट दे रहे हैं। Vaishnavi organic dairy farm पे जो पानी है वो ऑटोमेटिक आता है, वो देखिए कैसे आ रहा है। ये देखिए, ये, ये जो है ऑटोमेटिक पानी अभी इसमें भर जाएगा खुरली में। एक में खाना खाती है, एक में पानी पीती है। तो पानी ये देखिए, अभी जो है इसमें कुछ पानी पीते समय इसने कचरा गिरा दिया, कुट्टी, कचरा नहीं बोल सकते, बस खाने का जो कुट्टी होता है वो गिरा दिया इसने। अभी पानी ऑटोमेटिक भर रहा है, तो ऐसे करके जो है अभी एक नाद में भरेगा, फिर उसके बाद दूसरे में भर जाएगा, तीसरे में, पूरा जो नाद में ऑटोमेटिक वाटर सिस्टम से लैस हुआ है ये, और पानी भर जाएगा। आप देख सकते हैं पानी कैसे भरता है। और ये बंद बंद करो ये। हम्म, बना रहा है। तो ऑटोमेटिक वाटर सिस्टम का बहुत महत्वपूर्ण रोल है। अब मान लीजिए आप कहीं चले गए और गाय को पानी नहीं पिलाएं तो गाय तो प्यासी रह जाएगी। अगर आपके फार्म पे नाद में ऑटोमेटिक वाटर सिस्टम होगा तो पानी ऑटोमेटिक भरा रहेगा और वो जो है फिर भरा रहेगा तो गाय अपने आप अपने हिसाब से पानी भर लेगा। और ऐसे भी बिहार के अंदर जो किसान होते हैं वो गायों को दो से तीन बार पानी पिलाते हैं, दो से तीन बार, और उनको हो सकता दस बार पानी पीने का इच्छा हो, गर्मी में दस बार भी पानी पिएंगे। और एक गाय का जो पंद्रह से दस से पंद्रह लीटर दूध देती है, उन गायों का मिल्किंग औसत के हिसाब से पर डे पानी का औसत है पिलाने का अस्सी से सौ लीटर। तो प्रति गाय हम सौ लीटर पानी पिला नहीं पाते हैं, तो हमारी गायों का जो दूध है वो घट जाता है। तो उनको हम कैसे मेंटेन रखें? तो हम फार्म पे मेंटेन इस तरह से रख सकते हैं कि हम गायों को गाय के हिसाब से पानी पिलाना है, न कि हम अपने हिसाब से गाय को पानी पिलाने का रेशियो तय करेंगे। गाय को गाय के हिसाब से पिलाना है, इसी के लिए ऑटोमेटिक वाटर सिस्टम होना बहुत ज़रूरी है। इन्हीं कड़ी में ये देख सकते हैं अभी ये बिल्कुल भर जाएगा। आप देख रहे हैं ये पानी आ रहा है, पानी अभी भरने वाला है, तो सभी में पानी फुल हो जाएगा। फिर अपना ये दिन भर पानी पीते रहेंगे, हमें कोई टेंशन भी नहीं है ना पिलाने का ना वो करने का। तो ये पानी अपने हिसाब से और जब कर लेगा, और गाय को जब इच्छा होगा तो पानी अपने हिसाब से पी लेगा। तो ये वाटर सिस्टम है ऑटोमेटिक। ये देखिए, ये देखिए पानी भरने वाला है, इसमें देख रहे हैं पानी आ रहा है। ये लेवल मेंटेन हो जाएगा, पानी भरा है, फिर अपने आप बंद हो जाएगा। Thank you.